बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी एकदम खट्टी मीठी सी imli ki chutney की रेसिपी, जिसको कि आप बना करके पूरे ramzan के लिए स्टोर कर सकते हो। आप इसको समोसे, कचौरी, पकौड़ों के साथ सर्व कर सकते हो या फिर आप इस chutney को किसी भी तरह की chaat बनाने में इस्तेमाल कर सकते हो। मल्टीपर्पज़ chutney की ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा आसान है, एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलिए फटाफट से बनाते हैं imli ki khatti meethi chutney. तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने 50 ग्राम की जितनी इमली लेकर इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। इसमें कोई भी बीज नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसके अंदर गर्म पानी डालेंगे। तो एक गिलास के जितना इसमें गर्म पानी डाल करके इसको आधे घंटे के लिए रख दीजिए सोक होने के लिए, जिससे कि इमली जो है वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगी, अच्छी तरह से ये भीग जाएगी। और यहाँ पर 30 से 40 मिनट हो गए हैं इमली को सोक किए हुए। तो अब हम इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे और इसमें जो भी पल्प है वो हम निकाल कर रख लेंगे। तो अच्छी तरह से इसको मैश कर लीजिए। और क्योंकि हमने इसको गर्म पानी में सोक किया था तो ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब हम एक बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे और ये इमली इसमें डाल देंगे। और अब हम एक चम्मच की मदद से या फिर एक स्पैटुला की मदद से इसको अच्छी तरह से प्रेस करते हुए, इसको स्टर करते हुए छान लेंगे और इसमें जो भी पल्प होगा तो वो अलग हो जाएगा। और देखिए मैंने इसको अच्छे से छान लिया है, फिर भी इसमें अभी भी काफ़ी पल्प बचा हुआ है। तो इसको फिर से हम बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम इसमें फिर से आधे से एक गिलास के जितना पानी डालेंगे और इसको फिर से हम मसल कर अच्छी तरह से इसका पल्प जो है वो निकाल लेंगे। और इस तरह से हाथों से मैश करने से इमली में जो भी रेशा या फिर छिलका वगैरह होगा तो वो अलग हो जाएगा। अगर हम इसको पीस देंगे तो फिर वो छिलका भी पीस जाएगा और फिर बाद में chutney जो है वो इतनी स्मूथ नहीं बनेगी। अब यहाँ पर देखिए पूरा पल्प मैंने निकाल दिया है और अब हम इसको रखते हैं एक साइड पर। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखी हुई है गैस पर, इसमें हम एक टीस्पून के जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें एक टीस्पून ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरे को लो फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए अच्छी तरह से फ्राई होने दीजिए। उसके बाद हम इसमें एक चौथाई टीस्पून हींग ऐड करेंगे। हींग जो कि डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। लो फ्लेम पर इसको कुछ सेकंड के लिए स्टर कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें इमली का पल्प ऐड करेंगे और डाल करके इसको भी अच्छी तरह से स्टर करते हुए हम पकाएंगे। तो गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम के दरमियान ही रखिएगा और इसको जब तक पकाएंगे जब तक कि ये अच्छी तरह से गर्म नहीं हो जाती और इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाता। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे से ये पक रहा है, इसमें एक उबाल भी आ गया है। तो अब हम इसमें मिठास के लिए 50 ग्राम गुड़ ऐड करेंगे। तो गुड़ को मैंने छोटे-छोटे से टुकड़ों में कट कर लिया है ताकि ये जल्दी मेल्ट हो जाए। और 50 ग्राम हमने इमली ली थी तो इमली की क्वांटिटी का इक्वल ही हमें गुड़ भी लेना है। आप यहाँ पर गुड़ की बजाय शक्कर का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें आधा टीस्पून नमक ऐड कर लीजिए और इसी के साथ आधा टीस्पून काला नमक। और यहाँ पर मैं एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून इसमें कश्मीरी मिर्च का पाउडर डालेंगे, जिससे कि कलर काफ़ी अच्छा आएगा chutney का।
और एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और इसी के साथ आधा टीस्पून सौंठ का पाउडर ऐड कर लीजिए और अच्छी तरह से मिलाते हुए अब हम इन मसालों के साथ इस chutney को पकाएंगे जब तक कि ये अच्छी तरह से थिक नहीं हो जाती। तो इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए पका लीजिए लो फ्लेम पर। तो इसको बीच-बीच में स्टर भी करते रहिएगा ताकि ये chutney बॉटम में लगे नहीं। अब यहाँ पर देखिए तकरीबन 15 से 20 मिनट हो गए हैं और chutney का कलर जो है वो काफ़ी अच्छा आया है और अच्छी तरह से ये थिक भी हो गई है। तो इस पॉइंट पर हम इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो तकरीबन 3 से 4 टेबलस्पून की जितनी मैं शक्कर ऐड कर रही हूँ। तो शक्कर ऐड करने से गुड़ और इमली का जो टेस्ट है वो बैलेंस होगा। इसी के साथ हम इसमें आधा टीस्पून सौंफ का पाउडर ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसको भी मिला करके अब हम इसको 2 से 3 मिनट के लिए और पकाएंगे, जिससे कि शक्कर का जो पानी निकलेगा वो भी अच्छी तरह से पक जाएगा। तो इसको लो फ्लेम पर पकने दीजिए और जब तक ये पक रहा है तो हम एक पैन में 1 से 2 टेबलस्पून के जितने मेलन सीड्स ऐड करेंगे और इसको हम लो फ्लेम पर 1 से 1.5 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। आप चाहो तो इसकी बजाय बादाम या फिर काजू को भी रोस्ट करके डाल सकते हो और इसमें आप थोड़ा सा घी या फिर थोड़ा सा ऑयल डालकर भी इसको रोस्ट कर सकते हो। इसको डालने से chutney का जो लुक है वो भी काफ़ी अच्छा आएगा और chutney का टेस्ट भी काफ़ी बढ़ जाएगा। और देखिए 1 से 1.5 मिनट हो गया है और ये अच्छी तरह से फूलने लगी है और इसके चटकने की आवाज़ भी आने लगी है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर दीजिए और अब हम आ जाते हैं chutney की तरफ। तो यहाँ पर देखिए chutney भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पर पक गई है और बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सी हमारी इमली और गुड़ की खट्टी मीठी chutney बनकर तैयार हुई है। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा मत करिएगा क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो ये रोस्ट करे हुए मेलन सीड्स हम इसमें ऐड कर लेंगे, डाल करके अच्छी तरह से इसको मिला दीजिए। और इस chutney को ठंडा करने के बाद आप इसको किसी भी क्लीन और ड्राई कंटेनर में डाल करके पूरे 6 महीनों तक के लिए स्टोर कर सकते हो फ्रिज में। और अगर बाहर रखना चाहते हो तो 2 से 3 महीने के लिए भी ये आराम से चल जाएगी। और तरबूज के बीज डालने के बाद मैंने इसको 1 मिनट के लिए और पका लिया था। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको अच्छी तरह से ठंडा हो जाने के बाद आप इसको सर्व कर सकते हो समोसे के साथ, कचौरी पकौड़ों के साथ या फिर किसी भी तरह की चाट बनाने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े की ये chutney बनकर तैयार होती है। इससे किसी भी, अ, स्नैक का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ramzan में आप इसको इफ्तार के लिए ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये imli ki khatti meethi chutney की रेसिपी कैसी लगी। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।